बाबा नंद सिंग जी बैठे किर्टन हो रहा है जंगल बियावान में चले जाते थे वहां किर्टन शुरू कर देते थे थे थोड़ी बहुती संगत आते थे जब संगत चली गई तो एक आदमी नहीं जा रहा है अब नंसिंजी ने उसकी तरफ देखा सेवादारों से पूछा भई यह जा क्यों नहीं रहा है शेवादार कहने लेगे कहता है मैं नहीं जाओंगा प्यार सी बोलिया दन गुर्णान अनक उसे अपने पास बुलाया और देखा वो तो अंधा है देख नहीं सकता बबा नंसिंजी कहने लेगे भई किर्टन की समाप्ति होगी तो चला जाए यहां से कहने लेगे देखो मैं अंधा हूं मुझे यहां रहने दो कोई सेवा कर लिया करूंगा बाबनाशीन जी कहने लेगे क्या सेवा करेगा भाई यहाँ पर तो कोई सोता ही नहीं लंगर पकता है नहीं सेवा क्या करेगा कहने लेगा बरतन दोलूगा कहने लेगे बरतन रखते ही नहीं हाथ में रोटी रखके खाते हैं प्यार से बोलिय अदन गुर्णानक, लंगर की सेवा नहीं, किसी चीज की सेवा नहीं, तू चला जाए आँ से, कहने लगे, देखो, दो रोटिया खाने होती है, मुझे, दो रोटिया के लिए मुझे अपने पास रख लो, दो रोटिया दे दिया करो, बबानान सिंजी को तर बेखारी ते राज करावे, भर से बोलिय अदन गुर्णानक, नाम जबकर इंसान जो चाहे बन सकता है, जो चाहे पराप्त कर सकता है, जो चाहे, बबानान सिंजी कहने लगे, बीख मांगने वाली तेरी हालते है, अगर तू चाहे, तू बांटने वाला बन सकता है, अज द मूल मंतर का जाब बताया, कहने लगे पूरी राज जाकर, पहले अभ्यास करें, फिर जब अभ्यास हो जाए फिर पूरी राज जाकर, अमर्त विले के भीतर, चालिस माला मूल मंतर कर ले रोज, केबल चालिस दिन करके देख ले, और उसके बाद छोड़ना मत पहर से वोली अ दन गुरनानक, यह नहीं कि सब कुछ मिल गया छोड़ दिया, अब जब यह समा आता है साथ संगेजी, आदमी हर आदमी हाँ बोलता है कि कभी नहीं छोड़ूँगा, प्यार से बोली यह दन गुरनानक, पर हमें पता है फिर हम लोग कैसे हैं, सब जानते हैं, उसंदे ने म किते थे, कुछ दिन है, जो मुझे कहता है, पूरा होने लग गया, प्यार से बोली यह दन गुरनानक, एक एक करके लोग आने लग गए, समान चड़ाने लग गए, कि जो कहते हैं, पूरा हो जाता है, यह तो सादू है, संत है, प्यार से बोली यह दन गुरनानक, किरपा थ ऐसा समा आगया भीड लग गए उसके आगे पदार्तों के धेर लग गए वो अंधा जो दो रोटिया मांग रहा था कि रख लो मुझे आज समान बांट-बांट के नहीं थक रहा है फ्यर्जी वोलिए अधन गुर्णानक बापा नंचिंजी ने इसे कहा था कि आगे छोड़ना मत और इसे कुछ शिक्षाई दे थे कि लोगों से माथे नहीं टिकवाने काफी शिक्षाई दे थे इसे और इसने किसी की कोई बात नहीं मानी प्यार्जी वोलिए अधन गुर्णानक क्योंकि काम हो गया जैसे हम लोग है वैसे ही वो था अधे भी टिकवाए लोगों को आशिरवात भी देने शुरू करे क्योंकि उसे लगा मेरे मैं शक्ति आ गई être और और आगे इसकी बहुत बुरी तो ही क्यों कि हमारे जैसा था यहां पर बात चल ड़ी नाम के शक्ति की एक अंदा विखारी समान बांटने वाला बन गया राजा महाराजों के जैसा जीवन हो गया उसका मूल मंतर के सदके नाम के सदके यहार से बोली अधान गुर्णान यह तो हमारी मर्जी है इसलिए बाबा नंग सिंजी कहते थे दो परकार के नेम होते हैं एक होता है नित नेम एक होता है नमित नेम जो नमित नेम करते हैं वो दुखी रहते हैं सारा जीवन नमित नेम क्या होता है यह तकलीफ आई यह जाब किया इतने दिन ठीक हो गई तकलीफ भी कई नमित नेम किसी कारई से करना ऐसा इंसान हमेशा दुख रहता है बाबान अंसेंजी इख enhancement बना लो करना तो नॉयस्टा ना तो इसका अंकहर आता है यह कुण्कि नमित नेम नहीं किया और दुख आने का खारण ही नहीं बशता प्यार से वोलिय धन गुर्णानक नमित आदमी के पास नमित नेम करने वाले के पास दुख आज भी आया कल भी आया जो नित नेम करते हैं गुर्णानक उन्हें दुखों से उपर उठा देता है प्यार से वोलिय धन गुर्णानक नाम नाम की ताकत को पहचारो